तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं मशरूम मटर की एकदम न्यू और बिल्कुल आसान रेसिपी। तो इसके लिए आपको लेना है प्रेशर कुकर और मशरूम को अच्छे से वॉश करके दो पार्ट में डिवाइड करके डाल देना है कुकर में। साथ ही में डाल देना है मटर, प्याज, टमाटर और लहसुन। इस रेसिपी में बहुत ज़्यादा चॉपिंग नहीं करना है हमें। प्याज को छील करके हल्का सा कट लगा करके डालेंगे। टमाटर को आगे से कट करके डाल देंगे। तो यहाँ पे तीन प्याज, तीन टमाटर मैंने डाला है। अब लहसुन को छील करके डाल देंगे दस से बारह कलियाँ। और अब इसमें जाएगा पानी। एक गिलास से थोड़ा कम ही पानी हम डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ढक्कन बंद करके दो से तीन सीटी लगा लेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। और ये देखिए प्रेशर निकल चुका है, अब खोल करके चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब लेंगे एक प्लेट और पानी से छान करके सारी चीज़ों को निकाल लेंगे। और ये जो पानी है ना, इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसे इसी रेसिपी में हम आगे इस्तेमाल करेंगे। और ये देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब टमाटर का जो स्किन है ना, उसे हम हटा देंगे, बहुत ही इजीली ये निकल जाता है। और प्याज, टमाटर, लहसुन को एक सेपरेट प्लेट पे ले लेंगे और किसी भी मैसर से इस तरह से मैश कर लेंगे। इसे हमें पीसने की ज़रूरत नहीं है, हमें इसी तरह का टेक्सचर चाहिए। अब गैस पे रखेंगे एक पैन, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। अब तेल को गर्म होने देंगे और इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा, साबुत गरम मसाला और इसे थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। अब इसमें डाल देंगे मैश किया हुआ प्याज, टमाटर और लहसुन। इस टाइम पे ना कैमरा ऑफ हो गया था अचानक से, इसलिए मैंने आपको डालते हुए क्लिप नहीं दिखा पाई। और अब इसमें जाएगा स्वादानुसार नमक, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पे प्याज, टमाटर, लहसुन सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे ड्राई स्पाइसेस। तो सबसे पहले हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा काश्मीरी रेड चिली पाउडर भी डाल लेंगे कलर के लिए, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। और किसी भी ब्रांड का एक पैकेट चिकन मसाला ऐड करेंगे, इससे ना इस रेसिपी में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें आपको ऐड कर देना है थोड़ा सा पानी, वही पानी इस्तेमाल करना है जो हमने रखा था। और पानी डालने से मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और मसालों को अच्छे से भून लेना है। और ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें आपको ऐड कर देना है जो बॉयल किया हुआ मटर और मशरूम है। और मटर मशरूम को भी मसालों के साथ में आपको अच्छे से भून लेना है। और ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और मिक्स कर लेना है। अब वो जो पानी बचा हुआ है उसे हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहो तो यहाँ पे ज़्यादा भी पानी का इस्तेमाल कर सकते हो। हम इस रेसिपी को ना थोड़ा सा ड्राई रखेंगे, इसलिए मैंने थोड़ा कम ही पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे ढक करके लो मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए और कुक कर लेंगे। अब चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है, एक बार मिक्स कर लेंगे।
अब तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या बना रही थी। तो मैं बना रही थी मटर मशरूम की ड्राई सब्ज़ी बिल्कुल नए तरीके से। लास्ट में ऐड कर देंगे फ्रेश क्रीम टू टेबल स्पून जितना। अगर फ्रेश क्रीम ना होना तो आप घर की जो मलाई होती है उसे अच्छे से फेंट करके इसमें ऐड कर सकते हो। इससे टेस्ट काफ़ी एनहांस हो जाता है और सब्ज़ी में एक बहुत ही अच्छा सा रिचनेस आ जाता है। मिक्स कर लेंगे, सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। अब चलिए फ्लेम ऑफ करके इसे डिसॉर्ट कर लेते हैं और देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है और ये टेक्सचर देखिए, बहुत ही टेस्टी मटर मशरूम की ड्राई सब्जी रेडी हो चुका है। अगर रेसिपी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए।